हेलो फ्रेंड्स, मैं Ravikant Kumar R K Gyandeep coaching centre में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज जैसे हमने क्या त्रिकोणमिति के एक एक्सरसाइज आठ पॉइंट चार के पार्ट फाइव वीडियो लेकर एन सी बुक से आए हैं, जो क्वेश्चन नंबर फाइव का चौथा देखिए दिया है। फाइव का चौथा देखिए इसमें क्या दिया है कि root one plus sine A by one minus sine A बराबर में क्या दिया है, sec A plus tan A. मतलब हमको क्या है कि one plus sine A by one minus sine A बराबर सेक ए प्लस टेन ए, हमको इतना सिद्ध करके दिखा देना है किससे, एल एच एस से। तो आइए इसको हम हल करते हैं एल एच एस से सोल। इसको यहाँ लिखेंगे क्या, देखिए इसको यहाँ पास हम लिख दें क्या कि one plus sine A by one minus sine A. अब इसको क्या हमको सिद्ध करके लाना है इतना, इसी को कैसे लाएंगे तो इसको देखिए हम क्या करते हैं कि आपका one plus sine A by one minus sine A है, तो हर में आपका दिया है क्या वन माइनस साइन ए, तो हर में दिया है वन माइनस साइन ए, तो इसी को हम करते हैं कुछ हर के परिमेयकरण करते हैं। अब हर के परिमेयकरण करने के लिए यहाँ पास गुना का चिन्ह दे देंगे और एक बटा का चिन्ह दे देंगे, और यहाँ पास हम क्या करते हैं कि जो आपका हर में वन माइनस साइन ए दिया है यही एक बार क्या अंश में गुना कर देंगे तो आपका माइनस में चिन्ह है तो प्लस में हो जाएगा कि वन प्लस साइन ए आपका हो जाएगा, और हर में भी लिख देंगे कि वन प्लस क्या हो जाएगा साइन ए आपका हो जाएगा। अब देखिए इसको हम क्या करेंगे, आपस में गुना करेंगे, कैसे करेंगे तो इसको देखिए यहाँ पास लिख देंगे कि वन प्लस साइन ए और वन प्लस और वन प्लस साइन ए, तो इसको यहाँ लिखेंगे कि one plus sine A into one plus क्या हो जाएगा साइन ए हो जाएगा, और बाई क्या हो जाएगा one minus sine A into one plus sine A, तो इसको लिख देंगे कि one minus sine A into क्या हो जाएगा वन प्लस साइन ए हो जाएगा। अब इसको जस्ट यहाँ लिख दिए तो अब यहाँ पास देखिएगा गौर से कि क्या इसका होगा। अब इसको यहाँ पास लिखेंगे फिर हम क्या कि वन प्लस साइन ए से वन प्लस साइन ए में गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा वन प्लस साइन ए पूरा के होल स्क्वायर और बाई देखिए A minus B into A plus B आपका एक फार्मूला पर है, तो one minus sine A into one plus sine A का इसका फार्मूला क्या हो जाएगा कि one minus sine square A आपका हो जाएगा। अब यहाँ पास इसको हम देखेंगे, इसको ऐसे लिखेंगे कि वन प्लस साइन ए पूरा के होल स्क्वायर बाई, अब यहाँ पास देखिए लिखेंगे कि one minus sine square A बराबर आपका एक फार्मूला होता है, क्या होता है कॉस स्क्वायर ए होता है। अब यहाँ थोड़ा गौर से देखिएगा, क्या देखना है, देखना है क्या कि दोनों के ना स्क्वायर है, जब दोनों के स्क्वायर है तो इसको ऐसे हम लिख सकते हैं one plus sine A by cos A. देखिए जब दोनों का स्क्वायर है तो दोनों का स्क्वायर है तो इसको पूरा के कर देंगे कौन चीज स्क्वायर कर देंगे। अब देखिए स्क्वायर से रूट क्या हो जाएगा, ये कट जाएगा, तो क्या बचेगा, तो आपका बचेगा one plus sine A by क्या बचेगा, कॉस ए बचेगा। अब इसको हम क्या करते हैं कि इसको भीम के जोड़ के रूप में इसको तोड़ते हैं। कैसे, तो इसको तोड़ेंगे ऐसे one by cos A plus sine A by cos A. अब यहाँ देखिएगा कि वन बाई कॉस ए है प्लस साइन बाई कॉस है, तो इसको देखिए एक फार्मूला होता है वन बाई कॉस ए, आपका एक उल्टा है तो इसको हम सीधा क्या कर देंगे, लिख देंगे कि सेक ए प्लस, अब देखिए यहाँ पास क्या है कि sine A by cos A है, तो इसका फार्मूला क्या होता है कि टेन ए आपका हो जाएगा। तब यही आपका सिद्ध करके लाना था। देखिए यहाँ पास क्वेश्चन में दिया है कि sec A plus tan A हमको सिद्ध करके लाना था, तो आपको आ गया यहाँ पास sec A plus tan A. तो इसको यहाँ लिख दीजिएगा कि अतः एल एच एस ए बराबर आर एच एस ए ही आपका प्रूव्ड हुआ। देखिए आपको पांचवा की, पांचवा के आपका सातवां क्वेश्चन दिया है क्या कि sine theta minus two sine cube theta by दिया है two cos cube theta minus cos theta और बराबर में हमको सिद्ध करके लाना है टेन थीटा हमको लाना है। तो देखिए इसको हम कैसे इसको हम सिद्ध करके इतना लाते हैं। इसके यहाँ लिखिएगा सॉल्व, यानी कि हम चलना है हमको एल एच एस से, इसको बोलते हैं आर एच एस से, तो इसको एल एच एस से इसको हम चलते हैं। तो देखिए इसको क्या आता है। देखिए हमने यहाँ पास लिख दिए कि sine theta minus two sine cube theta और बाई क्या है two cos cube theta minus cos theta. अब इसी का हमको सिद्ध करके लाना था। इसको यहाँ पास लिखेंगे क्या, देखिए यहाँ पास लिखेंगे कि साइन थीटा है तो इसके दोनों में देखिए साइन थीटा हमको कॉमन है, तो इसको साइन थीटा इसको हम कॉमन कर लेंगे। साइन थीटा जब कॉमन कर लेंगे तो हमको क्या बचेगा, देखिए जब साइन थीटा जब इसको बाहर निकाल लिए तो इसमें से क्या हमको बचेगा one minus two sine square theta बचा बाई। अब देखिए two cos cube theta minus cos theta है तो इसको हम कॉमन कर लेंगे। कॉस थीटा जब इसको हम कॉमन कर लेंगे तो हमको क्या बचेगा, टू कॉस स्क्वायर थीटा बचेगा। और देखिए जब कॉस थीटा बाहर आपको निकल गया तो क्या बचेगा, माइनस यहाँ वन आपका बचेगा। अब देखिए इसको हम यहाँ पास लिखेंगे, इसको ऐसे लिखेंगे कि sine theta by cos theta गुन्ने। अब यहाँ पास देखिएगा कि one minus two, one minus two sine square theta. अब देखिए टू कॉस स्क्वायर थीटा है तो इसको ऐसे हम इसको हम लिख सकते हैं। कैसे इसको यहाँ लिखेगा कि टू कॉस स्क्वायर थीटा है ना, तो कॉस स्क्वायर थीटा की इसको हम लिख सकते हैं कि one minus sine square theta. क्या लिख क्या लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा के लिख दिए कि one minus sine square theta, और ये आपको क्या है माइनस में आपका दिया है क्या, आपका वन दिया है, तो इसको वन हम लिख दिए। अब इसको यहाँ देखिए लिखेंगे क्या कि sine theta by cos theta, तो इसको यहाँ लिख देंगे कि sine theta by cos theta. अब देखिए यहाँ पास क्या लिखेंगे कि one minus two sine square theta by, देखिए टू से क्या है दोनों में इसको गुना कर देंगे तो two minus two sine square theta और माइनस वन लिख देंगे। अब यहाँ पास लिखेंगे इसको क्या कि देखिए sine square sorry sine theta by cos theta बराबर आपका फॉर्मूला क्या होता है टेन थीटा गुने। अब यहाँ पास देखिए लिखेंगे कि one minus two sine square theta by क्या लिखेंगे, देखिए दो में से एक घटेगा तो क्या बचेगा वन बचेगा और minus two sine square theta. देखिए ऊपर नीचे सर दोनों ही बराबर है, और ऊपर नीचे जब दोनों जब बराबर है तो क्या हो जाएगा, ये पूरा का पूरा कट जाएगा, कट जाएगा तो क्या आपको बचेगा कि टेन थीटा। और यही आपको क्या है सिद्ध करके लाना था, क्या टेन थीटा लाना था, तो टेन थीटा आपको मालूम हो गया। तो अब इसके यहाँ लिख दीजिएगा कि अतः एल एच एस बराबर आर एच एस, यही आपका हो गया प्रूव्ड। अगर वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।